आज के इस वीडियो में आपसे बात करने बाली हूँ कि डियाविटीज या प्री डियाविटीज जब हो जाती है लोगों को आप इंसुलीन के यूनिट्स ले रहे हैं, उसके बाद भी कुछ खाने पीने की ऐसी चीजे हैं, जिसको अगर regular basis पे आप अपने diet में लेंगे, तो इसको आप reversal की तरफ लेकर जा सकते हैं, जी हाँ, reversal की जब मैं बात करती हूँ, तो बहुत सारे लोग question करते हैं, मुझे comment में बहुत सारे comments आते हैं, कि मैडम आप क्या बात करती हो, diabetes तो कभी reverse नहीं हो सकता है, वेकिन मेरा यकीन मानिए, diabetes को reverse किया जा सकता है, अगर आप diabetes की medicine ले रहे हैं, तो उस medicine को छोड़ा जा सकता है, तो चलिए वीडियो को start कर लेते हैं, हलो, सलाम, नमस्ते, सस्रीकाल, मेरा नम पुनीता जार, और आप देख रहे हैं, आपका अपना YouTube चानल, holistic healthy पुनीता, ये जो diabetes होती है, इसमें कुछ ऐसे खाने के चीज़ें जरूर है, जिनको आप ध्यान रखोंगे, तो आपका बहुत फाइदा हो सकता है, जिसमें पहली चीज की मैं अगर बात करूं, जिसके खाते हैं, वो खाना जो सुगर में convert होता है, उसके conversion को वो थोड़ा slow कर देता है, करेला करेले के अंदर कुछ ऐसे element होते हैं, जो उसको सुगर में convert होने को थोड़ा delay कर देता है, तो वो delay से आपके blood में जाता है, और फिर slowly slowly जाता है, जिसके वो जिससे सुगर आपका बहुत करवा लगता है, तो करेले को सुखा कर आप पाउडर बना सकते हैं, थोरा सा पाउडर को गुंगुने बानी में मिला कर आप ले सकते हैं, लेकिन अगर आप juice लेना चाहते हैं, तो टमाटर और करेले को और उसके अंदर अग बीटरूट या गाजर मिक्स करके अगर बना कर आप लेंगे, तो उसका टेस्ट उतना करवा भी नहीं होगा, और फाइदा आपको बहुत सारा मिलेगा, दूसरे अगर एक सबजी की बात करूँ, जो की बहुत ignored सबजी है, जिसको हम कहते है सफेद पेठा, यही वो सफेद पेठा है, जो आगरा का famous मुरब्बा बन बहुत बारा detoxifying isn't होता है सफेद पेठा, जिन लोगों को liver related problem है, fatty liver की problem है, liver cirrhosis की problem है, यह liver में generally बहुत ज्यादा toxins इकठा हो गई है, उनके लिए भी यह सफेद पेठे का juice सुबह सुबह पीना बहुत ज्यादा फाइदे मन्त है, इस सफेद पेठे को आप किसी भी form में ले सकते हो, आप सबजी बना कर ले सकते हो, आप juice बना कर ले सकते हो, juice अगर बनाते हो तो भ्रहान रखने के जरूरत है कि इसके अंदर पुदीना, धुनिया, आमला जरू डालिएगा, तुलसी के पते भी आप डाल सकते हैं, थोड़ा सा काला नमक या सिंदा नमक भी आप डा इसके बाद तीसरी के अगर बात करो तो कदू जिसको की सीता फल कहते हैं ये भी बहुत इग्नोर्ड एक वेजटेबल है ये सीता फल जो है वो बहुत सारे ट्रडिशनल मेडिसीन में यूज किया जाता है इसके आप पंप्किन के सीट के नाम से भी जानते हो उसके सीट से ले ग्लाइसमिक इंडेक्स जो होता है वो आपके बॉड़ी को हाम बिल्कुल भी नहीं करता है इसलिए आप इसको हफते में दो से तीन बार सीता फल अगर खाना सुरू करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा उसके बाद जिसको की हम कहते हैं जीमीकन जमीन के अं इसके बाद एक और इडिशनल फल है जिसको की जामून कहते हैं जामून जो है वो बड़ा अच्छा होता है डाबेटीज को रिवर्स करने में तो जामून का गुठली का पाउडर भी ऑर्गेनिक अगर आपको मिलता है यह जो बीज होते हैं उसको सुखा कर अगर पीस कर आ क्योर जामून के गुठली का पाउडर आप आधा चमच गुंगुने पानी में एक से दो बार अगर लेना सुरू करेंगे तो आपका HbA1c जो है उसको बहुत ज़्यादा यह नीचे लाकर रखेगा वेट लॉस में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है इसकीन से रिलेटेड जिननों को इंफेक्शन बगरा बहुत ज़्यादा लगती है आपको से रिलेटेड बहुत प्राबलेम है वैसे में भी यह बहुत ज़्यादा हेल्प करता है फ्रूट होता है जो जिनको डैवेटीज है उनको जरूर खाना चाहिए उसको हम कहते है एपल सिर्फ एपल ही नह काली मिच को क्रस करके डाल दीजिए फिर इसको दो तीन बॉयल देने के बाद छान लीजिए छानने के बाद जब यह पानी गुनगुना से थोरा ज्यादा रह जाए फिर इसमें एक से दो चमच एपल साइडर वेनेगर मिलाए इसका लेने का भी दो तरीका है अगर आप व पीपी है उसमें गिराबट आनी शुरू हो जाएगी मैं यह कहूंगी कि तीन महीने एकपल साइडर विनेगर लेने के बाद 15 दिन का जरूर ब्रेक दीजेगा उसके बाद आप दुबारा से फिर इसको स्टार्ट कर सकते हैं यह सारी चीजें जो है उमीद करती हूं कि आप कि सुगर का लेवल कितने दिन तक आया कब तक लेना है इन सारी चीजों को lifelong ले सकते हैं कोई restriction नहीं है इसके अंदर कोई रुकाबट नहीं है क्योंकि इन सभी चीजों के अंदर nutrients अलग अलग तरह के भरभर के डली हुई हैं हमें तो जिन्दगी में हर रोज nutrients बहुत सारा चाहिए होता है उमीद करते हूं कि इस वीडियो से आपको और आपके family को बहुत फायदा होगा अगर वीडियो आपको पसंद आया तो like के बटन को जरूर क्लिक कर दीजिए subscribe करके bell बटन को क्लिक कर दीजिए ताकि मेरे सारे वीडियो का आपको notification बिल पाए इसी तरह के मज चिदार वीडियो अगर और भी आप देखना चाहते तो आप मुझे instagram और facebook पे भी holistic hair पी पुनीता से follow कर सकते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक happy रही है healthy रही है मुस्कुराते रही है अपना और अपने परिबार का बड़े प्यार से देखवाल कीजिए thank you so much मुझ प्सक्राइपिंज कर दूद कर दिंग्छ कर दित दो है है स्बतक ठ 수атель मुझे तो कर दो मुझे से चने दो है इसOGने है सिह कर दो छूड है साजूना और भी करे बचले कंए मुझे यद्ना कर दूदां कर फजर वीडिहा स zor मुझे प göz पलना अबार कर दो दोर दो आबार